Uttar Pradesh का पहला papperless budget पेश हुआ है। हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं कौशाम्बी से लोकसभा सांसद Vinod Sonkar जी। सर, किस तरीके से बजट को देखते हैं? तमाम सारे वर्गों को छूने की कोशिश की गई है, लेकिन अखिलेश यादव ने और इसके साथ साथ Congress ने इस बजट को बिल्कुल पूरी तरीके से नकारा है कि जनता के हित में नहीं है।
देखिए, सबसे पहले तो uttar pradesh के माननीय मुख्यमंत्री जी को इस बात के लिए बधाई कि uttar pradesh पहला प्रदेश है जहां पर papperless budget पेश किया गया है। इससे पता चलता है कि uttar pradesh कितने प्रगति के मार्ग पर है और माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में एक नहीं अनेक काम ऐसे किए गए हैं जो देश में पहले राज्य के रूप में हुए। और जहां तक विपक्ष की बात कर रहे हैं, वो लोग कभी इस बजट की तारीफ कर ही नहीं सकते। जिस तरह से उन्होंने पिछले पाँच सालों में या लंबे बीस सालों में समाजवादी और बहुजन समाज पार्टी के लोग सरकार चलाए हैं और बजट पेश किए हैं, कुछ परिवारों तक या कुछ लोगों तक सीमित रखे। और आया बजट उठा के देखिए, कृषि के लिए अलग व्यवस्था की गई है, युवाओं को निःशुल्क कोचिंग देने की व्यवस्था की गई है। uttar pradesh जहाँ पर्यटन की अपार संभावनाएं हैं, उसके दोहन के लिए, उसके बढ़ावा के लिए पर्यटन पर विशेष रूप से ध्यान दिया गया है। तो निश्चित रूप से बजट आम आदमी के साथ साथ सभी वर्गों को, चाहे वो युवा हो, महिला हो, व्यापारी हो, किसान हो, सबकी चिंता की गई है। और आने वाले समय में इसके माध्यम से uttar pradesh में व्यापार की गति बढ़ेगी, ये होना तय है।
सर, अगर बात करें तो पश्चिमी uttar pradesh में खासतौर से अगर जाट समुदाय की बात करें, वो लगातार नाराज चल रहा है तीनों नए कृषि कानून को लेकर, और Priyanka Gandhi भी लगातार दौरे कर रहे हैं पश्चिमी uttar pradesh में। वहीं पूर्वांचल में वो इलाहाबाद को सेंटर बनाए हुए हैं, जहां पे दो दौरे अब तक वो कर चुकी हैं।
देखिए, लोकतंत्र में किसी को दौरा करने से नहीं रोका जा सकता, लेकिन Priyanka Gandhi को पूरा uttar pradesh का दौरा करें, उनका स्वागत है। लेकिन इसके साथ साथ जो किसानों की बात को वो उठा रही हैं, जो Congress शासित प्रदेश हैं, पहले वहाँ लागू कर दें, उसके बाद बात को उठाएं, तो मुझको लगता है कि ज़्यादा बेहतर होगा। एक प्रदेश के लिए दूसरी बात, दूसरे अपने प्रदेश के लिए दूसरी बात, ये Congress का दोहरा चरित्र रहा है और ये दोहरा चरित्र देश, देश और प्रदेश की जनता पूरी तरह से वाकिफ है।
सर, पेट्रोल डीजल की अगर बात करें तो लगातार दाम बढ़ रहे हैं। आज अगर बात करें तो रॉबर्ट वाड्रा ने इसके विरोध में साइकिल चलाकर अपने घर से अपने कार्यालय तक कह रहे हैं कि जो जनता है वो इस समय पेट्रोल और डीजल की मार झेल रही है।
देखिए, इसमें मैं स्पष्ट रूप से तीन बात कहना चाहूँगा। इस देश में एडमिनिस्ट्रेटिव प्राइस मैकेनिज्म सिस्टम को समाप्त करके पेट्रोल और डीजल की कीमतों को अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों के हवाले करने का निर्णय कोई मोदी सरकार ने नहीं लिया था। यह निर्णय Congress के ज़माने में, मनमोहन सिंह के ज़माने में लिया गया था। Congress को इस पे जवाब देना चाहिए। दूसरा, पेट्रोल और डीजल की जो दामें बढ़ी बढ़ी हैं, अगर उनको घटाना है तो Congress शासित राज्य अपने यहाँ इसको टैक्स घटाएं, जिससे प्रदेश में दाम तो घटे ही, पूरे देश में अन्य प्रदेशों में एक संदेश जाए। और तीसरी बात, अगर ये निश्चित रूप से अगर पेट्रोल और डीजल के दाम को लेकर चिंतित हैं, जनता के समस्या को ये रेखांकित करना चाह रही हैं, तो इसको जो Congress शासित प्रदेश हैं इसको जीएसटी काउंसिल परिषद में क्यों नहीं लाते? अगर जीएसटी काउंसिल परिषद में ला दिया जाए तो एक साथ दो बातें हो जाएंगी। एक तो पूरे देश में पेट्रोल और डीजल का रेट एक हो जाएगा, और दूसरा जो Congress का जो जीएसटी काउंसिल में लाने से पूरे देश में एक रेट होगा और इसका रेट भी घटेगा। अगर आज जीएसटी काउंसिल से बाहर थे, जिसके कारण देश के अन्य भागों में, अन्य अन्य प्रांतों में अलग-अलग रेट है और महंगा भी है। अगर इनको इतनी चिंता है तो इनको पहल करनी चाहिए, लेकिन ये पहल नहीं करेंगे। ये लोग केवल दिखावे के लिए, इनका जो दोहरा चरित्र है, कहने के लिए कुछ, करने के लिए कुछ, खाने के लिए कुछ, दिखाने के लिए कुछ, तो वही सब लोग करना इन लोगों को स्वभाव में है।
सर, सोनिया गांधी ने भी खत लिखा कल प्रधानमंत्री को और कहा कि डीजल पे साढ़े आठ सौ गुना प्रतिशत जो टैक्स लिया जा रहा है और टैक्स कम करने की भी कहा गया है केंद्र सरकार से।
देखिए, मैं फिर कहूँगी कि सोनिया गांधी जी इस देश के एक ऐसे राजनीतिक दल की नेता रही हैं और हैं जो देश के अभी भी कई प्रदेशों में शासन कर रहे हैं। इनको पहल करनी चाहिए अपने प्रदेशों से।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो ये कौशाम्बी से लोकसभा सांसद विनोद सोनकर, जिनका कहना है कि सबसे पहले Congress को अपने राज्यों में पहल करनी चाहिए और वहां पर टैक्स कम करना चाहिए, उसके बाद फिर वो केंद्र से बात करें। कृष्ण धर्मरत्न के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।